श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। हम सभी को पता है कि कल है सोमवार का दिन। कल माघ मास के इस पवित्र महीने का सोमवार है, वो भी दशमी तिथि का, यानी कि दशमी तिथि है, दशमी तिथि का सोमवार है और सोमवार होता है भगवान शिव की पूजा अर्चना के लिए। और इसीलिए दशमी तिथि के सोमवार पर करने वाले चार विशेष उपाय के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे ज़्यादा खास इसमें होने वाला है शमी के दो पत्ते वाला विशेष उपाय। देखो, आज के इस पूरे वीडियो के जो चार उपाय हैं, ये चारों उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास करूंगा। देखो, चार उपाय जो होंगे उसमें से सबसे पहला जो उपाय होगा वो होगा मनोकामना पूर्ति का उपाय, ठीक है। दूसरा जो उपाय होगा वो होगा धन प्राप्ति के लिए। अगर आपके घर में पैसों की कमी है तो आपको दूसरा उपाय करना चाहिए। तीसरा उपाय जो होगा वो होगा बीमारियों को दूर करने के लिए, बहुत ही प्यारा सा उपाय होने वाला है। और चौथा उपाय होगा, अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज़्यादा क्लेश का माहौल रहता है, तो फिर आपको चौथा उपाय करना चाहिए। देखो, कल अगर हम देखा जाए तो कल पाँच फरवरी को अनुराधा नक्षत्र है, ज्येष्ठा नक्षत्र है, साथ ही साथ पूरे दिन पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण भी हो रहा है। तो आप ये उपाय सुबह से लेकर के शाम तक, रात्रि सुबह से लेकर के शाम तक आप कर सकते हैं। देखो, आज के इस पूरे वीडियो में जो चार उपाय होंगे हम एक एक करते हुए उपायों को समझेंगे, लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखो, सबसे पहला उपाय, पहले उपाय की हम बात कर रहे हैं। हमारा पहला उपाय क्या था? मनोकामना पूर्ति का। देखो, समझना, इस उपाय के लिए मात्र एक बेलपत्र लेना है और साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल। यहाँ पर ये जो उपाय आप करोगे तो यहाँ पर विशेषकर दो बार आपको मनोकामना बोलनी है और आपकी वो मनोकामना परिपूर्ण हो जाएगी। आपको स्क्रीन पर क्या दिख रहा है? बेलपत्र का पेड़, ठीक है। अब ये पेड़ जो है, ये आप आपके घर में भी अगर गमले में बेलपत्र है तो वहाँ पर भी आप ये उपाय कर सकते हैं, ठीक है। बेलपत्र का पेड़ हो गमले में, या आपके घर में आंगन में कहीं बेलपत्र का पेड़ हो तो वहाँ पर भी आप ये उपाय कर सकते हैं, या आपके घर में नहीं है मंदिर में है तो मंदिर में जा कर के भी आप ये उपाय कर सकते हैं। देखो क्या करना है, बेलपत्र के पेड़ के वहाँ पर जाना है आपको, बे, एक बेलपत्र का पत्ता लेना है और तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है। बेलपत्र के पेड़ के नीचे आपको बैठना है। जब आप बैठोगे तब आपका जो मुख होगा वो होना चाहिए उत्तर दिशा की तरफ, ठीक है। उत्तर दिशा की तरफ मुख करके आपको बैठ जाना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपका सीधा हाथ आपका सीधा हाथ जो हथेली है, हथेली के ऊपर आपको बेलपत्र रखना है। अब जब आप बेलपत्र रखोगे तो डंडे का हिस्सा आपकी तरफ होना चाहिए और पत्ती का हिस्सा बेलपत्र के पेड़ की तरफ होना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से देखो, स्क्रीन पर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस प्रकार से रखना। और उसके बाद क्या करोगे, देखिए ध्यान रखना, बेलपत्र का जो पत्ता है वो कहीं से भी कटा फटा नहीं होना चाहिए। अब आपको क्या करना है, आपकी जो भी कामना है, जो भी मनोकामना है, वो माता जगत जननी माँ जगदम्बा से आपको कह देना है। दो मिनट तक आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए वहाँ पर आपको बैठे रहना है। और आपने सबसे पहले मनोकामना बोली माता माँ जगदम्बा को, फिर उसके बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का दो मिनट तक जाप करा। फिर अब इस बेलपत्र को बहुत ध्यान से समझना, इस बेलपत्र को वहीं पर भूमि पर आपको रखना है। भूमि पर स्वच्छ जगह पर आपको बेलपत्र भूमि से स्पर्श कराना है। स्पर्श करा लिया, स्पर्श करना कराने के बाद थोड़ी देर में आपको वो उठाना है वापस से बेलपत्र, ठीक है। बेलपत्र की जड़ में आपने समर्पित करा और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपको वो बेलपत्र वापस से उठाना है। आगे इतनी बात समझ में। बेलपत्र उठाने के बाद आपको ये बेलपत्र और जो तांबे के पात्र के अंदर जो जल लेकर के आए हो, ये दोनों चीज़ आपको ले जाना है भगवान शिव के मंदिर में, जहाँ पर महादेव जी का शिवलिंग हो वहाँ पर आपको जाना है। और अब आपको क्या करना है, ये जो बेलपत्र, जो आपने बेलपत्र का जो पत्ता जो उठाया था, वो ही बेलपत्र का पत्ता आपकी वापस से जो आपने मनोकामना वहाँ पर हथेली पर बेलपत्र रखते हुए बोली थी, वो ही मनोकामना आपको यहीं पर वापस से बोलना है। और वो मनोकामना जल्द से जल्द महादेव परिपूर्ण कर दे, ऐसी आपको प्रार्थना करते हुए ये बेलपत्र आपको उल्टा यानी कि चिकना वाला जो हिस्सा होगा वो शिव जी पर स्पर्श होना चाहिए, डंडी का हिस्सा जलाधारी की तरफ होना चाहिए, पत्ती का हिस्सा आपकी तरफ होना चाहिए। इस प्रकार से ये बेलपत्र रखना। और उसके बाद अब आपको क्या करना है, एक लोटा जल जो आप लेकर के आए हैं शुद्ध जल, वो महादेव जी के शिवलिंग पर जो बेलपत्र रखा हुआ है उसी पत्ते के ऊपर आपको अर्पित कर देना है। आपके जीवन में जो भी मनोकामना होगी वो निश्चित तौर पर परिपूर्ण हो जाएगी। देखो यहाँ पर एक चीज़ समझना, हमने आपको विशेष बोला था दो बार आपको मनोकामना बोलनी है। एक हथेली के टाइम पर आपने मनोकामना बोली हथेली पर पत्ते रखते हुए, और दूसरा जो मनोकामना बोली आपने भगवान शिव के वहाँ पर बोली। दो बार मनोकामना बोलने वाला विशेष उपाय था। तो ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। देखिए दूसरा उपाय भी बहुत ही ज़्यादा विशेष है। आप ये उपाय करोगे धन प्राप्ति के लिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि धन संबंधित बहुत ज़्यादा जीवन में परेशानी है, बहुत ज़्यादा कष्ट है, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। कहीं से भी आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन का आगमन हो, आपके घर में धन का आगमन हो ही नहीं रहा है, तो फिर विशेषकर आपको ये उपाय करना चाहिए। दूसरा वाला, किसी भी सोमवार के दिन आप ये उपाय कर सकते हैं। एक दीपक लेना, दीपक के अंदर लाल बाती लगाना, ठीक है, लाल बाती या सिंपल बाती भी आप लगा सकते हो। साथ में लेना है एक अक्षत का दाना, यानी कि एक चावल का दाना। सोमवार का दिन है, सोमवार का दिन यानी कि भगवान चंद्रदेव का दिन होता है, तो चंद्रदेव शीतलता प्रदान करते हैं और चंद्रदेव का जो शुभ रंग होता है वो है सफ़ेद, सफ़ेद में चावल, ठीक है। तो चावल ले लिया आपने और एक लंबी बाती का दीपक ले लिया जिसके अंदर घी हो। अब आपको सोमवार के दिन प्रदोष काल के समय ये उपाय करना है। ये जो दीपक है आपको बेल पत्र के पेड़ की जड़ में आपको अर्पित करना है। सबसे पहले चावल का दाना डालना, फिर उसके बाद दीपक प्रज्वलित करना और दीपक का जो मुख होगा वो होना चाहिए उत्तर दिशा की तरफ। और उसके बाद जो भी आपकी विशेष कामना है वो आपको बोलना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप दो चार मिनट तक आपको करना है और ये सुंदर सा प्यारा सा उपाय करना है, बहुत ही प्यारा सा उपाय है। अब हम बात करते हैं तीसरे विशेष उपाय की। देखो, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा बीमारी रहती है ना, तो मात्र दो शमी के पत्ते सोमवार के दिन अगर आप इस प्रकार से चढ़ा देते हैं तो आपके घर की सारी बीमारी दूर हो जाती है। कुंदकेश्वर महादेव की विशेष कृपा होती है। कोई भी बीमारी हो, कैसी भी बीमारी हो, आप चाहते हैं कि ये बीमारी मेरी ठीक हो जाए, ये बीमारी जो है इसमें मेरे को आराम लग जाए, तो आपको विशेषकर ये उपाय करना चाहिए। देखो, सोमवार के दिन आपको दो शमी के पत्ते लेना है, साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल। ये तीनों सामग्री लेकर के, यानी कि दोनों सामग्री लेकर के आपको जाना है भगवान शिव के मंदिर में, ठीक है। सबसे पहला जो शमी का पत्ता होगा वो भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको कुंदकेश्वर महादेव के नाम से बीमारी दूर हो ऐसी कामना करते हुए आपको अर्पित कर देना है शिवलिंग पर। डंडे का हिस्सा जलाधारी की तरफ होना चाहिए। अब जो दूसरा शमी का पत्ता होगा वो आपको भगवान शिव के जो जलाधारी का जो बिल्कुल कोना रहता है, एंड रहता है, देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस प्रकार से आपको ये दूसरा शमी का पत्ता आपको रख देना है, ठीक है। ये पत्ता भी रखोगे तब भी आपको कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण करना है। अब ये जो तांबे का पात्र है जिसके अंदर जल है, ये आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर जो शमी का पत्ता है उसी के ऊपर आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए कुंदकेश्वर महादेव की विशेष कृपा हो ऐसी कामना करते हुए, बीमारी दूर हो जाए ऐसी कामना करते हुए आपको पूरा जल अर्पित कर देना है। जैसे ही जल भगवान शिव के शिवलिंग से जलाधारी के वहां से निकलेगा वैसे ही आपको वहां पर आपका हाथ रखना है, थोड़ा सा जल अपने शरीर पर, अपने नयनों पर आपको छिड़क लेना है कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। ये उपाय केवल और केवल सोमवार के दिन आपको करना है और आप ये उपाय करोगे तो आपके शरीर में शीतलता आएगी, आप, आपके शरीर के अंदर आपको आराम मिलेगा। तो ये हो गया तीसरा उपाय। अब हम बात करते हैं चौथे उपाय की, अंतिम उपाय की। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। देखो, अगर आपको ऐसा लगता है ना कि आप अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा क्लेश है, बहुत ज़्यादा ग्रह क्लेश है, पति पत्नी में बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ चलती हैं, बहुत ज़्यादा विपदा आपके जीवन में है, बहुत ज़्यादा आपकी जो परिस्थिति है वो उल्टी चल रही है, आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, ठीक है, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। देखो, ये उपाय बहुत ही ज़्यादा आसान है। एक कटोरी लेना, ठीक है, सोमवार के दिन ही किया जाता है ये उपाय। एक कटोरी लेना, उसके अंदर हरे साबुत मूंग रखना, ठीक है, साबुत मूंग खंडित नहीं होने चाहिए। साबुत मूंग मतलब जो गोल गोल पूरे आखे मूंग होते हैं ना, वो आपको रखना है, ठीक है। इन्हीं के ऊपर आपको एक टुकड़ा गुड़ का रखना है और इसी के ऊपर आपको एक बेलपत्र रखना है। हो सके तो सभी घर वालों का इसका स्पर्श करवाना, ठीक है। और उसके बाद स्पर्श करवाने के बाद आपके घर से ही आपको ये लेकर के जाना है और जहाँ कहीं भी नंदी जी दिखे, नंदी जी को आज के दिन सोमवार के दिन, किसी भी सोमवार के दिन, अगर कल करना चाहते हैं तो कल कर लीजिए, नहीं तो आने वाले किसी भी सोमवार के दिन ये उपाय कर सकते हैं। आपको नंदी जी को ये खिला देना है और आपकी जो भी परेशानी है ग्रह क्लेश से जुड़ी हुई कि यार हमारे घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े चलते हैं, पति पत्नी में लड़ाई है, भाई बहन में लड़ाई है, भाई भाई में लड़ाई है, तो ये लड़ाई दूर हो जाए ऐसी कामना करते हुए ये प्यारा सा उपाय करना है। ये आपको खिला देना है, आपकी जो भी परेशानी होगी वो नंदी महाराज की विशेष कृपा से दूर हो जाएगी। तो देखो आज के इस पूरे वीडियो में हमने चार विशेष उपाय के बारे में आपको बताया है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में एक बार पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।